तो हलो स्ट्रेंट्स आज हम लोगों का बात करना है कैल्सियम करवाइड के बारे में कि कैल्सियम करवाइड वाटर के साथ कैसे रेक्शन करता है तो आपको वास्तों में कैल्सियम करवाइड देखने में कुछ ऐसे पथल के टाइप कर दिखाए पड़ता है ठीक है और कैल्स यह हमका hydroxide and acetylene gas बनाता है ठीक है और इस acetylene gas का उप्योग gas welding में किया आता है ठीक है तो यह बहुत यहीं अधिक explosive gas होता है आपका मतलब की बहुत खतरनाक टाइप में gas होता है तो आज हम लोग को इसको practically रूप में देखेंगे बना करके कैसे बनता है तो आई यह आप हम लोग experiment start करते हैं देखें हम लोग एक बॉटल के अंदर पानी ले रखे हैं और यह आपका एक saline set ले रखें है ठीक है जो कि आपका पुरा set है यहाँ पर यह से और इसमें हम लोग इसमें होल करके इसको अच्छे से फिट कर लिए ताकि गैस अजना लिके लिए बहार ठीक है और यह इसमें जो वाटर लिए हैं और थोड़ा सा हम लोग एक कैल्सियम करवाइट ले रखें ठीक है अब इस कैल्सियम करवाइट के टुकड़े को इस पानी के अंदर हम लोग डालेंगे तो देखिए यह आपका कैल्सियम करवाइट रहा चिक है यह कैल्सियम करवाइट के टुकड़े को हम लोग पानी के अंदर डालेंगे और यह इसके अंदर रियक्शन होने लागा दिख रहे हैं यहां से आपको गैस बाहर निकलने लगा आप देख रहे होंगे अच्छे से यह कितना इसके अंदर आपको निकल रहा है जिक है यह पानी जैसा भी इसके बाहर निकल रहा है और इसको जला कर देखेंगे कैसा जौलता है देखिए यह क्या है कितना अब साउंड भी कर रहा है है नार तो यह रहा आपका यही है आपका Acetylene गयस है ठीक है और इसी Acetylene gas को हम लोग welding के रूप में यूज करते है ठीक है यह आपका एसे डियन कैसे आप देख रहे हैं यह बहुत डेंजरस्ट गयस होता है आपका चीक है किसको यह हम लोग खोल देते हैं मुझा देखिए तो हमारे के साथ एक्सपरिमिंटल विडियो इसा अप्लोड के आता है तो ऐसे ही विडियो के लिए और एक्साल लाइक सोज़ी कि सब्सक्राइब अपर चिरी के आइ खकाए